मैं हूं अक्षय चौहान और आज हम बात करेंगे Maharashtra के Akkalkot रियासत की। Akkalkot आज Maharashtra और कर्नाटक में काफ़ी प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ पर एक बहुत ही फेमस संत हुए जिन्हें Swami Samath या अक्कलकोट स्वामी कहा जाता है। बट सच बात तो ये है कि Akkalkot Maharashtra के सबसे प्रमुख रियासतों में से एक थी। Maharashtra के Solapur ज़िले में स्थित Akkalkot जो है उसका काफ़ी प्राचीन काल से इतिहास है और इस एरिया पर राज हुआ यहाँ के राजे भोसले राज परिवार का। अब ये जो राजे भोसले राज परिवार है Akkalkot रियासत का, उसकी जो ओरिजिन कहानी है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और जुड़ी हुई है छत्रपति शिवाजी महाराज और मराठा स्वराज्य की कहानी से। अब जब छत्रपति शिवाजी महाराज का निधन हुआ रायगढ़ पर, तब गद्दी पर बैठे उनके बड़े बेटे संभाजी महाराज और वो दूसरे छत्रपति हुए मराठों के। अब आगे क्या हुआ कि जब छत्रपति संभाजी महाराज, ये सिक्सटीन सेवेंटीज़ की बात है, जब वो संगमेश्वर पर थे तब मुग़ल जो जनरल थे और मुग़ल फौजी थे उन्होंने उन्हें पकड़ लिया, कैप्चर कर लिया और उन्हें मुग़ल कैंप में बंदी बनाया बनाकर ले जाया गया और तुलापुर में उनकी बहुत ही क्रूर तरीके से उन्हें शहीद कर दिया गया। तो जब संभाजी महाराज का निधन हुआ तब उनके जो बेटे थे शाहू, जो उनकी पत्नी महारानी येसुबाई से हुए थे, उनकी उम्र बहुत कम थी और वो रायगढ़ पर थे। जब मुगलों ने रायगढ़ को, रायगढ़ के किले को छल और कपट से कैप्चर किया तो वहाँ पर काफ़ी उन्होंने लूटपाट मचाई। जो छत्रपति शिवाजी महाराज का जो सोने का सिंहासन था उसे मेल्ट करके यू नो लूटा गया। यहाँ पर जो उनकी जो महल थे वो लूटे गए। और ये जो राज परिवार था मराठों का, जिसमें ये जो शाहू थे छत्रपति संभाजी महाराज के बेटे, उनकी माँ महारानी येसुबाई और जो छत्रपति शिवाजी महाराज की जो पत्नियां थी जो रायगढ़ पर थी, उन सबको बंदी बनाकर दिल्ली ले जाया गया। अब हम ये नहीं जानते कि ये क्या बादशाह औरंगज़ेब की स्ट्रैटेजी थी, पर उन्होंने जो शाहू महाराज था उनको काफ़ी अच्छे से ट्रीट किया और उन मतलब वो दिल्ली में ही रहे। मुग़ल जो उन हरम था मुगल कैंप में उसी में रहे वो। अब 1707 में जब बादशाह औरंगज़ेब का निधन हुआ, तब जो उनके जो उत्तराधिकारी थे बहादुर शाह, उन्होंने शाहू को के मतलब जो मुगल कैप्टिविटी है उससे आज़ाद कर दिया। अब ये हम नहीं जानते कि ये भी मुगलों की स्ट्रैटेजी थी। काफ़ी इतिहासकारों को लगता है कि ये एक स्ट्रैटेजी थी कि शाहू जो मुगल कोर्ट में पले बड़े थे उन्हें Maharashtra भेजा गया। और उसके बाद एक इंटरेस्टिंग बात ये हुई कि जो मराठे एक साथ मुगलों के साथ लड़ रहे थे, अब वो एक you know एक सिविल वॉर शुरू हो गई। Because एक मराठों का एक तबका था जो बिलीव करता था कि शाहू जो है वो because वो संभाजी महाराज के बेटे हैं और जो सीनियर लाइन जिसे हम कह सकते हैं शिवाजी महाराज की, तो उन उनको उन्होंने उन्हें उन्हें गद्दी मिलनी चाहिए। जो अदर हाफ था जो मराठों का, वो बिलीव करता था कि नहीं, जो महारानी ताराबाई है, तारा रानी है, उन्होंने ये जो मराठा राज्य है उस, उसको बचाया है और उसका you know मुगलों के साथ वो लड़ी, तो उनके जो बच्चे हैं वो गद्दी पर बैठने चाहिए। तो इसकी वजह से एक सिविल वॉर शुरू हुआ। अब जब शाहू Maharashtra में आए तो उनकी पहली लड़ाई, one of the early battles जो उन्होंने लड़ी, वो पारड़ करके एक गांव थी औरंगाबाद के पास। तो उस पारड़ गांव का एक पाटिल, या जिसे हम मुखिया कहते हैं हिंदी में, तो वो सयाजी लोखंडे करके था। तो वो उसने you know he tried to fight Shahu, क्योंकि वो महारानी ताराबाई का सपोर्टर था, और उस लड़ाई में वो पाटिल मारा गया। अब क्या हुआ कि वो जो पाटिल था, उस उसकी जो विडोड वाइफ थी, जो विधवा पत्नी थी, वो अपने एक छोटे से बच्चे को लेकर शाहू के पास आई और कहानी के अनुसार उसने उस बच्चे को शाहू, जो शाहू ये थे छत्रपति शाहू, उनके कदमों पर रख दिया और कहा कि देखिए अभी you know आप अभी you know आपने मेरे पति को तो हत्या हो गई है, अभी मेरे पति मर गए हैं, तो आप अब इस बच्चे को आप ही संभालिए। और वो काफ़ी रोई एंड ऑल। तो जो शाहू थे वो बहुत ही नरम स्वभाव के थे, तो उन्होंने फिर उस पाटिल की पत्नी को कहा कि मैं इस लड़के, उस इस लाइक बेबी, लिटरली लाइक छोटे बच्चे को मैं अपनाऊंगा और अपने बेटे की तरह उसे पालूंगा।
उस लड़के का नाम था राणोजी लोखंडे, जो आगे चल के फिर जब शाहू महाराज ने उन्हें अपना एक पुत्र के तौर पे स्वीकारा तो उनका नाम फतेह सिंह भोसले रखा गया। बिकॉज़ जो शिव तो एक्चुअली जो Akkalkot का राज परिवार है वो लोखंडे है, पर क्योंकि वो एक मानस पुत्र थे जो माने हुए पुत्र ऑफ शाहू महाराज ऑफ सातारा, तो इसीलिए उनका नाम फिर फतेह सिंह भोसले और फिर इस परिवार का नाम राजे भोसले पड़ा, जो अभी भी वो राजे भोसले ही यूज़ करते हैं। अब ये जो फतेह सिंह भोसले जो थे, ये जो लड़का था, वो he was very good looking and he was very brave. तो you know जैसे हम बिल्कुल हिंदी फिल्मों में देखते हैं कि वो जो राज दरबार में ये जो लड़का है वो एक great वॉरियर हुआ, he was a very learned man और उन, उन उसने बहुत पराक्रम किया एंड ऑल। तो उसके इस शौर्य से, पराक्रम से खुश होकर 1712 में शाहू महाराज ने जो Akkalkot की जो जागीर है, which comprised of the town of Akkalkot और 110 गांव Solapur के पास, ये फतेह सिंह भोसले को एज अ जागीर या इनाम जागीर जिसे हम कहते हैं उसे दे दिए गए। अब आगे चल के जो फतेह सिंह भोसले हैं उसने काफ़ी मराठा कैंपेन्स में साथ दिया। फॉर एग्जाम्पल उस टाइम पे he was one of the greatest warriors of the Maratha empire. पर उनका फतेह सिंह भोसले का एक एक बहुत अच्छी क्वालिटी ये थी कि he was not, I mean ये अच्छी कह सकते हैं या नहीं, अभी ये एक डिबेट का विषय है, but he was not very ambitious कि वो नहीं, ऐसा नहीं था उनका कि मैं अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा बटोरूंगा या ज़्यादा से ज़्यादा शक्ति या संपत्ति बटोरने की कोशिश करूंगा। तो वो उन्होंने ऐसा, मतलब जैसे कि सिंधियाज हो, होलकर्स हो, वैसे करके उन्होंने अपनी पावर बढ़ाने की इतनी आ, कोशिश नहीं की। जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उन्हें दी जाती थी वो अच्छी तरह से वो निभाते थे। उन्होंने Akkalkot पर 40 साल तक राज किया और वो खुश रहे। उनके बाद आ, उनके जो नेफ्यू थे शाहजी, वो Akkalkot की गद्दी पर बैठे। एंड इट Akkalkot प्रैक्टिकली एक इंडिपेंडेंट, जैसे हम राज्य बोल सकते हैं, वैसे एक राज्य था, उनका अपना एडमिनिस्ट्रेशन था और ज़्यादा वो उन्होंने मराठा एम्पायर के जो अफेयर्स थे, पानीपत की लड़ाई हो या हैदर अली के साथ जो ज़्यादा उन्होंने नहीं इंटरफियर किया। They were just happy with whatever their possessions were.
फिर आगे चल के 1818 में जब एंग्लो मराठा वॉर हुआ तीसरा, तब अंग्रेज़ों ने जो पेशवाई है वो ख़त्म कर दी। तब उन्होंने क्या किया कि ये जो सातारा का जो राज्य था, तो उस उस समय तक 1818 तक क्या था कि जो सातारा के जो छत्रपति थे, he was a nominal ruler और उनका राज ये पेशवा, पूना के पेशवा चलाते थे। और वैसे कहा जाता है कि जो सातारा के छत्रपति है उनका जो ज्यूरिसडिक्शन है वो सातारा के किले और सातारा शहर तक ही सीमित था। और 1818 और 1800 इनफैक्ट 20 के बीच में अंग्रेज़ों ने क्या किया कि सातारा जो है उसे एक रियासत के तौर में फॉर्म किया। It was 7000 square miles और इस सातारा रियासत के अंडर काफ़ी ये जो छोटी-छोटी जो रियासतें थी, जैसे कि फलटन है, जैसे कि भोर है, औंध है, Akkalkot है, इन सबको सातारा के अंडर एज अ जागीर उन्होंने एक दर्जा दिया। बट उससे क्या हो गया कि Akkalkot और सातारा में एक काफ़ी तनाव और एक पावर स्ट्रगल शुरू हो गया। बिकॉज Akkalkot वाले ये मानते थे कि हम, हम, हमें एक सेपरेट जागीर शाहू जी महाराज ने दी है, तो आपका क्या, आपको क्या हक बनता है इंटरफेयर करने का। और जो सातारा वाले थे, जो वहाँ के जो शासक थे प्रताप सिंह महाराज, वो कहते थे कि नहीं, आप हमारे सिर्फ जागीरदार हो, आप हमारे नौकर हो, तो ये पूरा Akkalkot हम ही ने, मतलब हमारे परिवार ने ही आपको दिया है, तो हमारा ही राज चलेगा Akkalkot पर और आ, हम जो कहेंगे वो आपको मानना पड़ेगा। तो इसकी वजह से काफ़ी टेंशन्स हुए और 1830 में Akkalkot में एक बड़ा विद्रोह हुआ और यू नो जो सातारा की फौज है, अंग्रेज़ है, उन्हें फिर आकर इस रिवोल्ट को क्रश करना पड़ा। पर ये ज़्यादा साल नहीं चला क्योंकि 1849 में डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के कारण लॉर्ड डलहौजी ने सातारा रियासत को जब्त कर लिया और उसके बाद 1849 के बाद Akkalkot became a princely state in its own right. 1849 में Akkalkot एक स्वतंत्र ब्रिट अंग्रेज शा, शासनकाल के अंडर एक रियासत उभर कर आई। अब इंटरेस्टिंगली 1850s काल है जब एक सिद्ध स्वामी, जिन्हें अक्कलकोट स्वामी या Swami Samath कहा जाता है, यहाँ पर आए।
हम ज़्यादा उनके बारे में नहीं जानते हैं। काफ़ी जो Maharashtra है वहाँ पर तो वो इतने पॉपुलर है, तो उनके जीवन काल को लेकर काफ़ी कहानियाँ हैं। कुछ थ्योरीज ये है कि वो एक, एक उनका नाम नर, नर, नरसिंह भान करके था और फिर आगे चल के वो Akkalkot में आए। उन्होंने यहाँ पर काफ़ी मिरेकल्स किए, उनकी कहानियाँ बहुत पॉपुलर है, उन पर फिल्म्स बन चुकी है, टीवी सीरियल्स बन चुकी है। तो 1850 से 1870s तक जो Akkalkot स्वामी हैं, Swami Samath, वो यहाँ पर रहे और उन्होंने 1870s के करीब समाधि ले ली। तब यहाँ पर अलग-अलग यू नो जो शाहजी द सेकेंड, मालोजी और काफ़ी यहाँ पर Akkalkot में राजाज हुए। बट उस टाइम एक बहुत ही बैकवर्ड रियासत थी Akkalkot. Akkalkot के इतिहास का एक नया अध्याय शुरू होता है 20वीं शताब्दी के शुरुआत में, जब महाराजा Fatehsinh Bhosale III Akkalkot की गद्दी पर बैठे। अब तब हुआ ये था कि Akkalkot के जो राजा थे उनकी कोई औलाद नहीं थी, तो उनकी रानियों ने सातारा का जो कुरला गांव है वहां से एक लड़के को अडॉप्ट किया था एक बहुत कम उम्र में। तब अंग्रेज जो पैरामाउंट पावर थे भारत में, वो ये चाहते थे कि इस लड़के को हम ब्रिटिश तरीके का एजुकेशन दें ताकि आगे चल के वो एक ideal Indian like westernised Indian ruler बन सके और प्लस अंग्रेज़ों का समर्थन करे। तो जो Fatehsinh Bhosale जो थे, जब वो कम उम्र के थे तो उन्हें उनके ब्रिटिश गार्डियंस थे, उनकी जो गार्डियन थी वो एक ब्रिटिश लेडी थी, मिस मॉक्सन करके। तो एक वेस्टर्नाइज ब्रिटिश अपब्रिंगिंग था उनका। इंटरेस्टिंग बात यह है कि Fatehsinh Bhosale जो थे वो इंडियन आर्मी में जो इंडियन जो ऑफिसर कोर है तो उसकी एग्जाम देने वाले, he was one of the first Indian. So even though he was not commissioned in the Indian Army, he was one of the earliest pass outs after giving that exam, because आगे चल के uh, उन्होंने uh, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है uh, उसमें पार्टिसिपेट किया अंग्रेज़ों के बिहाफ पे। Akkalkot में उन्होंने काफ़ी विकास किया। उन्होंने आज का जो ब्यूटीफुल Akkalkot पैलेस है, जिसे Fatehsinh Mahal या बेला विस्टा भी कहा जाता है, वो उन्होंने ही बनवाया था। जो महल अगर आप देखेंगे तो उसके ऊपर एक आप, आपको टावर दिखेगा। तो एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस टावर के ऊपर उस टाइम के भारत का सबसे एडवांस्ड टेलीस्कोप लगा हुआ होता था, बिकॉज उन्हें एस्ट्रोनॉमी का बहुत शौक था। और आगे चल के वो टेलीस्कोप फिर जो बड़ौदा की जो सयाजी यूनिवर्सिटी है उसने एक्वायर किया। उनका एक बहुत बड़ा वेपन्स का कलेक्शन भी था जो आज भी आप Akkalkot में देख सकते हो। एक बहुत ट्रैजिक बात महाराजा फतेह सिंह द थर्ड को लेकर ये है कि उनका बहुत ही कम उम्र में 1923 में निधन हो गया। अब बात ये हुई कि अप्रैल 1923 में जो फतेह सिंह भोसले जो थे वो पूना में थे और उन्हें पेट का दर्द शुरू हुआ, तो वो इलाज करवाने गए जो पूना का जो ससून हॉस्पिटल, उस टाइम का जो सबसे एडवांस्ड हॉस्पिटल हुआ करता था, वहाँ पर वो डॉक्टर के पास इलाज करवाने गए और डॉक्टर ने कहा कि आपको एक एक्सरे करवाना पड़ेगा। अब आज के काल में एक्सरे निकालना एक बहुत ही कॉमन बात है। तो उस समय क्या होता था कि जब आप एक्सरे निकालते थे तो आपको एक सॉल्यूशन दिया जाता था पीने के लिए। तो जो जो सॉल्यूशन होता था वो होता था बैरियम सल्फेट। पर जो कंपाउंडर है उसने जो सॉल्यूशन दिया उस वो बैरियम सल्फाइड था जो जहर होता है। तो जैसे ही उन्होंने वो सॉल्यूशन पिया तो वो नीले पड़ने लगे और you know उनके like he he got poisoned and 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 he died. और फिर अंग्रेज़ों ने लाइक काफ़ी हाहाकार हुआ, काफ़ी अंग्रेज़ों ने कमीशन बिठाया और उसमें मेडिकल नेग्लिजेंस करार दिया गया कि आ, जो कंपाउंडर था उसने बैरियम सल्फेट और बैरियम सल्फाइड you know एक गलती से ये दिया। बट you see इतिहास में ऐसी गलतियां होती नहीं है, तो it it's it's just too convenient कि उन्हें पेट का दर्द होना, फिर ये एक्सीडेंट उनके साथ होना। तो हम ये at least even though the official version is कि it was a genuine medical accident, but as a historian हमें नहीं लगता है, I mean there must have been something, कुछ तो और रहा होगा। अब अनफॉर्चुनेटली अभी एक Akkalkot की यही ट्रेजेडी है, क्योंकि वो फतेह सिंह द थर्ड इतने केपेबल थे कि अगर वो आगे कार्यकाल करते, उनका कार्यकाल सिर्फ आठ आठ नौ साल का था, बट अगर वो आगे रहे होते तो शायद Akkalkot भारत के आज सबसे एडवांस्ड सिटीज़ में एक हुआ होता। फिर बट I mean जो इतिहास का खेल है वो खेल है। महाराजा फतेह सिंह भोसले के निधन के बाद उनके जो लड़के थे, बड़े लड़के थे विजय सिंह, वो, वो भी ऑलमोस्ट सात आठ साल के थे, बहुत छोटी उम्र के थे। तो तब उनकी जो पत्नी थी महाराजा फतेह सिंह की, ताराबाई, उन्होंने रीजेंट के तौर पर Akkalkot पर राज किया। और फिर बाद में विजय सिंह गद्दी पर आए। विजय सिंह बहुत ही हैंडसम और गुड लुकिंग आदमी थे। He was very capable, well educated, well travelled man. और अब Akkalkot में एक और एक वेरी पिक्यूलियर इंसिडेंट होता है कि जो महाराजा विजय सिंह जो है उनकी जो पहली लाइक जो शादी है 1934 में वो होती है ग्वालियर की राजकुमारी कमला राजे के साथ। अब ये जो शादी बहुत धूमधाम से ग्वालियर के जयविलास पैलेस में हुई और बारात जो ग्वालियर है उसके Akkalkot आ गई, you know, नई दुल्हन के साथ। अब शादी के लिटरली पाँच या छः दिन बाद ये जो दूल्हा दुल्हन है वो ड्राइव के लिए जाते हैं Akkalkot में और जो गाड़ी है वो कमला राजे चला रही हैं और वो स्पीड में गाड़ी चला रही है और वहाँ पर एक मिट्टी का ढेर था, तो वो गाड़ी उस पे स्पीड में थी गाड़ी, तो वो पलटी हो गई गाड़ी और फिर बाद में वो दोनों गाड़ी से बाहर निकले। But what they did not realise was कि जो कमला राजे सिंधिया थी, जो नई दुल्हन और Akkalkot की नई रानी थी, उनका एक रिब फ्रैक् टूट गया था और जो हार्ट में वो चला गया था, तो उनका इंटरनल ब्लीडिंग हो रहा था। तो वो गाड़ी से बाहर निकली, आई और फिर कुछ देर बाद वो उन, उनकी तबीयत बहुत ख़राब होने लगी और लिटरली शादी के सात दिन बाद उनका निधन हो गया। तो ये जो एक अजीब और एक ट्रैजिक किस्सा जो Akkalkot में हुआ, तो उसका महाराजा विजय सिंह पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा और you know it it really affected him mentally. और फिर आगे चल के उनकी दूसरी uh, शादी हुई uh, बड़ौदा की राजकुमारी निर्मला राजे भोसले के साथ, निर्मला राजे गायकवाड़ जो आगे निर्मला राजे भोसले हुई, बट वो उन, उनकी बनी नहीं और वो अलग रहे। निर्मला राजे भोसले आगे चल के Maharashtra की लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर बनी, भारत की पार्लियामेंट की सेक्रेटरी बनी और उनका एक वाइब्रेंट पॉलिटिकल करियर रहा। 1947 में जो महाराजा विजय सिंह हैं उन्होंने अपनी रियासत विलीन कर दी भारत में और उनका निधन 51-52 में हो गया। और उसके बाद गद्दी पर बैठे उनके छोटे भाई महाराजा जयसिंह राव भोसले। अब महाराजा जयसिंह राव भोसले जो थे वो उनकी कोई मेल एयर्स नहीं थे और जब और उनकी दो बेटियां थी। तो 1965 में जब महाराजा जयसिंह राव भोसले का निधन हो गया तब उन उत्तराधिकारी के तौर पे उनकी दो बेटियां ही थी। तब जो मैंने आपको पहले बताया कि 1849 में जो लॉर्ड डलहौजी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किया था, जो पॉलिसी जो लगाई थी, तो उसी पॉलिसी को भारत सरकार ने 1960s में इम्प्लीमेंट किया। As as per the doctrine of lapse की Akkalkot की जो गद्दी है वो लैप्स होती है और हम प्रिवी पर्स और टाइटल अबॉलिश करते हैं। और पार्लियामेंट में बहुत हंगामा हुआ। फिर आगे चल के ये ये जो दो राजकुमारियाँ थी Akkalkot की, उन्होंने ही कार्यकाल संभाला और कुछ साल पहले, दो तीन साल पहले इन दोनों राजकुमारियों का निधन हो गया। आज भी Akkalkot का राज परिवार है और जो Akkalkot का जो महल है वो एक म्यूज़ियम है। थैंकफुली जो Akkalkot के Swami Maharaj है, Swami Samath, उनके दर्शन के लिए काफ़ी लोग आते हैं। तो Akkalkot इज़ नाउ एक पिलग्रिम टाउन बन बन गया है। यहाँ पे अन्न छत्र बने हैं, यहाँ पे रेस्ट हाउसेस बने हैं, बट जो रॉयल इतिहास है Akkalkot का वो इतना फेमस नहीं है। तो आशा यही है कि इस रियासत एपिसोड को देखने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा लोग Akkalkot जाएंगे वहाँ के महल को देखने के लिए और वहाँ के जो राजसी वैभव के जो जो भी अभी बचा हुआ है उसे देखने के लिए। तो ये थी कहानी Akkalkot रियासत की।